All the best for your exam and do properly Re-check it again and again before giving your answers चलो, Bunny, take your back Come here Hello guys, welcome back to the channel होप आप सब बहुत इच्छे होंगे तो यह है Tuesday के morning का clip है Honey Bunny चले गहे हैं school आज से उनका exam स्टार्ट है तो and मैं यहां पर थोड़े से कपड़े थे तो मशीन में मैंने डाल दिया जादा नहीं थे तो मैंने मशीन में डाल दिया है और यहां पर सुबह का रूटिन जो है यह रात को मैंने जिंजर, गार्लिक और कच्छा हल्दी न कूट के पानी इसमें एक ग्लास आड़ करके रख दिया था बस इसको सुबह जो है वो बॉयल करूँगी आधी ग्लास होने तक इसमें अर्जन का चाल भी मुझे डालना है बट वो अभी तक ऑइडर किया आए तो डिलिवर नहीं हूआ है तो वो आएगा तो इसमें अर्जन का चाल भी अड़ करतेंगे साधी साथ मेथी दानना भिगो के रखते हूँ तो वो मेथी का पानी पीते हैं में झाद के लिए-टो बनाता है। मैं और भावल। घने यहां पेनी के और यहां है। जो मैरो है न वो लिया था तो उसको छोड़े पीसेस में काट रहे हूँ और कड़ाई में थोड़ा सा तेल उसमें जीरा मेथी सरसू एड़ किया थोड़ा सा लैसन का तड़का लगाया कड़ी पत्ता एड़ किया और यह जो मैरो है खुसा है वो एड़ कर दिया टमाटर एड इसमें बस basic मसाले हल्दी धनिया पौडर नमंक आड़के था और कुछ नहीं और हरी में चाड़के रख दिया था यह ना जैसे तोरी होता ना तोरी की तरह ही होता इसमें पानी बगर आड़करने के जरूरत नहीं होती है यह अपने आप से उसी में पानी निकलता है और उसी म और उपर से भुना हुआ जीरा और लालमिश का पाउडर जो है वो एड़कर दूँगे तो जीत के लिए मैंने पका चावल बना लिया था और यह बासमतिराई से यह मैंने हनी बनी और अपने लिये बना लिया था तो इसको यह भी रेड़ी है बनके और वहां पे करीब जो प्रफट सा शावल बना लिया है रोटी वह भी वह नहीं खा रहे और जो सलाद अन यह सब जो है वो पैक कर दिया है तो जीत अभी जा रहे है ना ओफिस देन मैं फिर थोड़ा सा फ्रेश हो के नहां के फिर जाओंगे हनी बनी को स्कूल से लेने के लिए क्या हो रहा है दे कर से किचि कर जाये मेरा बेचा तीन उभाई बैठें तीन उभाई बैठें तीन उभाई बैना बैना है वह रोम हैं थे अवरम इंडर एक सान्त है व्राज कंवर मेरा जा बेटा विसकोस हम मिसकोस मिसकोस अप्रे6 एजस एल यह वप्रे वे अपरे विन पर ए्ट औरिए वे नपरे वै कि एख फि नपरे बदह lets do कि नहrid कि ? दूसरे साथ को चारो तरब से करता पर दूसरे साथ तो शिवाने इस आप शिवाने है तो दूसरे साइट सिंबारे पुरा वो खराब कर रखा है अभी हनीबन को सुला दिया है वो स्कूल से आ जाते हैं साड़े क्या रहा तक तो उनको नहला के खिलागा थोड़ा पढ़ा लिया कल उनका इंग्लिस रिडिंग पेपर है मतलब कॉंफरेंसिव वो सबाएगा तो वो पढ़ा दिया और उसके बाद उनको सुला दिया है शाम को उठेंगे तो थोड़ा सा और पढ़ा के फिर अपना खेलेंगे थोड़ा बहुत अभी फिलाल में जा रही हूं सुपर मार्केट थोड़ा सा कुछ देखते हूं को सबजी वगरा कुछ लेके आऊंगी मतलब कुछ अच्छा सा बनाने का सोच रही हूं क्योंकि लास्ट ट्रीक तो जीतने बिलकुल कुछ भी नहीं खाया मतलब पूरा लिक्विड डाट पे वो मानों की लिक्विड डाट पी थे उससे पह अगिस्तान में पहला दिन होगा आप सबको वन सेगे रमजान मुबारक और यहां पर तो महोल अपलों को पता है अलगी होता है अलगी होता है अलगी रहनक लगी रहती है अभी शाम का टाइम होने वाली है इफतार से पहले हर एक सुपरमार्क बोलूं काफे रेस्टरंट अपने बाहरे सट अपसे पकोर वगरा ह 묶िया इतने वराइटी होते है थी न फेमले रोजसय कोले मुझे को ते उसके पाद शैकिन सुपरमार्क चाप कर मुझे होता है है इह मैं और के काली पकोर रखे रहे हों जाएग कोरण देखने हैं आपकोर पकोर्ण वंऑ तनलट कै कोड़े जरूर होंगे तो चलिए गाइस अभी चलती हूं सुपरमार्कर से को सब्जी बगड़ा लेकर आई हनी बनी सो रहे हैं अराम से अभी वो ठेंगे नहीं एक बना उनको सोने में नाटक अथिंग सारे बच्चों का वही होता है सुलाने लेकर जाओ तो नाटक नहीं सो सो जाएंगे तो चलिए गाइस मैं चलती हूं और एक को देखिए जब चौबी संडा सोता रहता है इधर इधर इसको खाली लाड़ चाहिए ट्रीट चाहिए और छोना हाँ वह बला उं जिस्टब मत कर अ सकता, सब्च्च कर दो हाँ posまぁ स बच्च कर सब्चwol करवगा торचे श्रीट चाहिए सो बच्या रहर करूं़ पॉलग है सब्च हां वहा है सांवे प मEC-र क।ेर सब्च्चaggi का अरे एक क्यों इवो का इव और कि तो अंदाबर है साम प हराब हरा कबाब सबके लिए मतलब हल्दी भी रहेगा ठोड़ा सा कुछ डिफरेंट भी हो जाएगा के लिए तो यहां पर मैंने पानीगरम कर लिया है इसने मैं पहले पालक भूड़ ब्लैंच कर लोगी यह गया उसमें एक मैंने भू लिया है पालक ए गपनडल फालक यह अभी boil हो चुका है तो इसको अभी मैं निकाल के तुरंथी थंडे पानी में डाल दूँगी ताकि इसका color जो है वो change नहीं हो कि अभी तो यहां पर में थोड़े से मटर जो है वो ले रहे हो यह फ्रोजन वाला है फ्रेश नहीं है तो इसको भी हल्का सा बस गरम पानी में वो करके मैं इसको निकाल दूँगी यूंकि मुझे पालक को और इस मटर को एक साथ में पेश्ट बनाना है ग्रैंड करना है यहां पर मैंने दो चमच बेसन लिया हुआ है उसको मैं हलका सा ड्राय रोष्ट कर रही हूं पैन में हलका सा बस कलर चेंज हो जाए ना बस इसको निकाल लेंगे इसको हम लोग यूस करेंगे बाइंडिंग के लिए अब एक पैन में मैं ले रही हूँ एक चमच घी ओल से घी बहुत अच्छा होता है इसमें एड करूंगी थोड़ा सा जीरा अद्रक थोड़ा सा बस इसको हम लोग मतला रोष्ट कर लेंगे देन इसमें मैं एड करूंगी कैप्सिकम इसको भी हलका सा हम लोग भुन लेंगे बस हलका सा यह सॉफ्ट हो जाएगा ना तब तक हम इसको भुन लेंगे अभी इसमें हम लोग आड कर देंगे यह जो पेश्ट बना कर रखा था पालक और पीस का मतर का इसको हम लोग आड कर देंगे इसको भी अच्छे से बुन लेंगे से अब लगबब कर देंगे तो इसमें को पावडर मसाले बेसिक पावडर इसमें मैंने आड किया ह हल्दी पावडर लालमिच का पावडर धनीत पा एडी Champ अभी गयास का फ्लेम जो इमा उफ कर दूँगी अभी मैं इसमें एक पनीर जो है वो थोड़ा सा ग्रेट करकर एड़ करोंगी चोड़े पीसे में अब नियर की क्या सकते हो पनीर की जगापर आप छोया जो है ने स्पहस को अबार चज़के छोड़-बेश्व कर दो कि यो और ये मिले सकते एंड चाहित न चूटे सका आलू जो है बॉयल डालू उसको अंग ग्रेट करके रहे ओ यह जो बुना हुआ बैसन रखा था ना वह ने आड़ कर दिया आप इसके जगह पर कॉण फ्लो भी ले सकते हो ब्रेट क्रम्स भी ले सकते हो बट बुना हुआ बैसन सबसे मतलब अच्छा तरीका है तो पहले तो मैं थोड़ा इसको मिक्स कर दोंगे दिन मुझे अगर और ज अब हाथ में थोड़ा सा बस ऑईल या घी लगा के तब आपकों लोग शेप देंगे इसमें बीच में एक ऐसे काजू लगा रहे अच्छा दिखता है वैसे अब चाहो तो थोड़ा सा मोटा भी बना सकते हो कबाब अगर आप इसको फ्राइ कर रहे हो दिन थोड़ा सा मोटा रख सकते हो मैं थोड़ा सा तवे पर ही बस सेकोंगी इसलिए मैंने पतला रखा है ताकि वह अच्छे से सिख जाए तो ऐसे करके सारे कबाब जो है हम लोग बना लेंगे और आप चाहो तो एर फ्राय कर ल बहुत अच्छा लगता है तो बस यह फटा-फट इसको मैं अभी बना लेती हूं और खाने से पहले बस गर्मा गरम इसको मैं सेक लोंगी यह ऌपे है बहुत अच्छी हवा चली हूई है यह अद किसी-किसी कि घर भी है सजे हुए ए की वजे से एंड न वह रहा क्रेशेंट मूून बहूत सुंदा लग रहा है कैमरे में प्रत्षने आ रहा है कैमरे में कमुटा मून रगे रहा है वैसे बहूता हैज मोद अमलेर सबला है ओ, हवा चल रही है, सिंबा, हवा चल रही है, तुझे ठड़नी लगेगी, तुन्हें तो स्वेटर पहना हुआ है, तुझे ठड़नी लगेगी, मैं तुम आपने भी, आपने भी, आपने वाइट स्वेटर पहना है, जे वहां पे खेल रहे हैं, पढ़ाई के बाद, और मैंन थोड़ा सा तर्गुज खाले बूख लगी थी मैंने सुब्बे अराउंड बारा बजे खाया था कि मुझे भूख लग रही थी इसल गरी में ॔पु टाहिया औरिख संघर टुला व्छांड डो टाहिया था इसलें पढ़ो थे क्यां गरी थी थैन समी पाला рाई ता पूल रहा है ? वह सस्साब आ नहीं प्रीज कर लिया आप उर्पाइब कर दो यहां पर मैंने ठोड़ा साग घी झोहे इसमें ग्रीस कर लिया है अब चाहो तो ज्यादा तेल में भी उसको तौड आप सकते हो मतलब सैलो प्राई कर सकते हो मैंने पस थोड़ा सागी अब इसी में ही मैं इसको दीमी आंच में कुक कर लोगी क्योंकि कम घील आना तो दीमी आंच में कुक करेंगे ताकि अच्छे से हो जाए यह बनके रेड़ी है हमारे हरे भरे कबाब अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर ट्राइ करना और मुझे कमेंट करके बताना कि कैसा लगा आपको तो यह हो जाएगा मेरा डिनर इसमें से में दो तिन कबाब खा लूँगी साथ में मैंने जो पनीर बच गे ताना उसमें बस तो मेरा डिनर यह हो जाएगा पनीर एंड कबाब और जीट के लिए भी कबाब सेख दूगी एंड उनके लिए थोड़ा सा काला चनी का जो सलाध है वो बना लोगी तो नका डिनर हो जाएगा बच्चों को में कबाब एंड रोटी खिला दूगी तो यहां पे और चार पड है थे ए खिला दूगर रावर्ण कबाब अबंतन कबाब से सिध्ड हरा रा रा कबाब भाड़्या बना है अच्छा भंडरिया है प्रीया हूं थानी ना यहां फ्राइ ने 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 यहां ने फ्राइन ने टोड़ी थोड़ा से एक हुं हूं अच्छा अछल इंए पर ज़ग इसालाद नहीं नहीं खाएंगे, वो फिश खाके हाएं माया देखने के लिए जीत को फुरूट्स खाएं अप्रोट बाविया कुछ भाने पाएंगे तो पीने के ले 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 आते हुट? पीने के हालिकस ले आते हालिकस अब इसो ठीक है अब तो फुरूट्स भाने को खेंगे अब और आते हैं झाल आते हैं पीने खाएंगे पाएंगे वाज दो जाएंगे पाएंगे पाएंगे जाएंगे दोड़के जाएंगे हेरा हमारा हल्दी वाला दूढ जीद थोड़ा साहनी डाल के पीते हैं और मेरा बिना मठे के हनी बनी चले गए है सोने के लिए तो आज का ब्लोग यहीं पैण करते हैं मिलते हैं आप से नेक्स्ट वाले ब्लोग में से बाबाइ बाइ बाइ वापरे चमक बाइ झाल झाल